Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो क्या करना है, इंस्टाग्राम पे जाना और अगेन वहाँ पर आपको Deepak Yadav Education टाइप करना है, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। दस हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी वहाँ पर जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में जुड़ सकते हो। स्टार्ट करेंगे सेशन को, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस पूरे वीडियो के अंदर में मैं Indian Express के साथ साथ कुछ और इंपॉर्टेंट सोर्सेज को भी कवर करूंगा, जैसे हमारा पीआईबी का एनालिसिस हो गया या डाउन टू अर्थ हो गया। तो इन सभी सोर्सेज के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होंगे जो हमारे एग्जामिनेशन के सिलेबस से लिंक हो रहे होंगे उनका डिस्कशन भी इस वीडियो के अंदर किया जाएगा। तो बेसिकली ये पूरा का पूरा वीडियो करंट अफेयर का कंप्लीट पैकेज है। और एक बात बहुत अच्छे से सुनना, इस पूरे वीडियो को आपको बहुत ध्यान से सुनना है और ध्यान से सुनने के बाद में वीडियो के अंत में आप लोग के लिए कुछ क्वेश्चंस तैयार करके लगाए गए हैं, तो इन क्विज को अटेम्प्ट करना है। इससे होगा कि आप पता लगा सकोगे कि हाँ मैंने वीडियो को अच्छे से सुना है, ठीक है, ये ये सारी चीज़ें मुझे पता है। तो ये सारे क्वेश्चंस वीडियो के अंदर से ही बनाए गए हैं, तो अच्छे से सुनने के बाद में सभी लोगों को यहाँ पे इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। स्टार्ट करेंगे आज के हम लोग अपने सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल के साथ में। आज ज़्यादा आर्टिकल नहीं है, कुछ छोटे छोटे आर्टिकल्स हैं, कुछ यहाँ पर बड़े आर्टिकल्स हैं, कुछ यहाँ पर ऐसी न्यूज़ है जो कि रिपीटेड हैं, तो उन सबको हम कवर करने वाले हैं। Don't worry, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अगर कोई चीज़ रिपीटेड है तो मैं उसको छोड़ दूंगा, सब कुछ कवर करते हुए चलूँगा, तो आपको कोई ऐसी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो पहला आर्टिकल एशियन जाइंट टॉर्टोइज के बारे में है। अब जो ये कछुआ आपको दिख रहा है ना, ये एशिया के अंदर पाया जाने वाला एक बहुत बड़े साइज़ का कछुआ है, इसी के बारे में चर्चा की जा रही है। तो पहली चीज़ तो हम डिस्कस करेंगे आखिरकार न्यूज़ क्या है, ये आखिरकार खबरों में क्यों है। न्यूज़ ये निकल कर आती है कि इस प्रकार के 10 एशियन जाइंट टॉर्टोइज जो है ना, इनको अभी रिलीज़ किया गया है नागालैंड के इंतांकी नेशनल पार्क के अंदर में। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि यहाँ से आपको ध्यान में रखनी है कि इंतांकी नेशनल पार्क कहाँ पर है, ये नागालैंड के अंदर है। तो इसी नेशनल पार्क के अंदर अभी दस कछुओं को, इन एशियन जाइंट टॉर्टोइज को वहाँ पर रिलीज़ किया गया है। इन टॉर्टोइज का साइंटिफिक नेम क्या है, इनका नाम है मनोरिया एमिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। अब इसको रिलीज़ करने का मकसद है कि हम इनको एक तरीके से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएं। प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने के साथ साथ हमारा फोकस है कि हम इनकी जो पॉपुलेशन है उसको और ज़्यादा बढ़ा सकें। बाकी अब हम आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के ऊपर जहां से आपसे डायरेक्टली सवाल बनने वाले हैं। सबसे पहली चीज़, ये टॉर्टोइज कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, तो एशिया के अंदर बांग्लादेश, इंडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया, इन सभी देशों के अंदर ज़्यादातर ये टॉर्टोइज देखने को मिलता है। उसके अलावा भी कुछ प्लेसेस हैं बट मेजरली इन्हीं प्लेसेस के अंदर ये देखने को मिलता है।
बाकी ये टॉर्टोइज जिंदा कैसे रहता है, इसकी डाइट क्या है, क्या खाता है, तो जो बैम्बू हैं, जो बांस हो गए, उसका ये एक तरीके से कंजम्पशन करता है। उसके अलावा ट्यूबर्स या जूसी वेजिटेशंस यानी कि जो भी पत्ते हैं, पेड़ पौधे हैं जिसमें रसा बहुत ज़्यादा है, उसका कंजम्पशन ये करता है। उसके बाद जो इन्वर्टिब्रेट्स हो गए यानी कि जिनकी रीढ़ की हड्डियाँ नहीं हैं, वैसे वाले जानवर हो गए या कोई फ्रॉग हो गया, तो इनका कंजम्पशन यहाँ पर ये टॉर्टोइज करते हैं। अब हुआ क्या कि पिछले कुछ समय में इनकी संख्याएं लगातार कम होती हुई जा रही हैं। कम इसलिए होती हुई जा रही हैं क्योंकि इन टॉर्टोइज को मार के खा लिया जाता है, यानी कि कंजम्पशन के लिए इनकी हंटिंग हो रही है। उसके बाद जहाँ जहाँ पर ये टॉर्टोइज पाए जाते हैं उस एरिया में सब कुछ यहाँ पे ख़त्म होता जा रहा है, वहाँ का एनवायरनमेंट पूरी तरह से डैमेज होता जा रहा है, उस वजह से वो टॉर्टोइज वहाँ पर रह नहीं पा रहे हैं। फिर काफ़ी सारी एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ चल रही हैं, यानी कि मानव की काफ़ी सारी हरकतें हैं, जैसे कि वहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना है ना, एरिया को जला देना, और भी बहुत सारे काम, बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं जिसकी वजह से इनकी पॉपुलेशन को लगातार खतरा पहुँच रहा है, जिसकी वजह से इनकी पॉपुलेशन पिछले कुछ समय में लगातार बहुत तेज़ी से गिरती हुई नजर आई है। तो इसी वजह से, क्योंकि इतना ज़्यादा खतरा है, तो इनको हम लोगों ने एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई है। अब प्रोटेक्शन कैसे प्रोवाइड करवाई है, आपको पता होगा हमारे पास में आईयूसीएन स्टेटस है, साइट्स है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है। तो आपसे जब भी एग्जामिनेशन के अंदर किसी भी जानवर के बारे में क्वेश्चन बनता है, खासकर यूपीएससी की अगर मैं बात करूं, तो ज़्यादातर आईयूसीएन स्टेटस पूछा जाता है, ठीक है ना, या फिर साइट्स के बारे में पूछा जाता है, ज़्यादातर इन्हीं की चीज़ों के बारे में पूछा जाता है। तो हमेशा कोई भी जानवर न्यूज़ में है तो उसके बारे में ये तीनों चीज़ें ज़रूर से पढ़ लेना। तो इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो क्या है, वो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, यानी ये जो प्रजाति है कछुए की ये बहुत ज़्यादा खतरे में है, ठीक है। अगर हमने इसकी कुछ ही गिनी चुनी संख्या बची हुई है, अगर वो भी खत्म हो जाती है तो इस प्रजाति को हमें एक्सटिंक्शन वाली कैटेगरी में डालना होगा, यानी ये प्रजाति विलुप्त वाली कैटेगरी के अंदर आ जाएगी। बाकी साइट्स के अंदर इसको अपेंडिक्स टू में डाल रखा है, उसके बाद में Indian wild life protection act के अंदर शेड्यूल फोर के अंदर डाल रखा है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इस जानवर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रखी है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें इंतांकी नेशनल पार्क की, तो ये नेशनल पार्क आपको नागालैंड में देखने को मिलेगा, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बताया। इसको हम लोग एंटांगी नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं, तो कंफ्यूज मत हो जाना, दोनों नाम एक ही है। दूसरा, यहाँ पर इस पूरे पार्क को एस्टेब्लिश किया गया था ब्रिटिशर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स के थ्रू लगभग 1923 के अंदर में। बाकी इस पूरे नेशनल पार्क के अंदर काफ़ी सारे अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं, साथ ही साथ में अलग अलग प्रकार के जानवर भी पाए जाते हैं। जैसे अगर हम फ्लोरा की बात करें तो यहाँ पर जो रेन फॉरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा घना आपको देखने को मिलेगा। बाकी जानवरों की बात करें तो wild buffaloes, hoolock gibbon, tiger, sloth bear, wild dogs और फ्लाइंग स्क्वायरल्स, इस प्रकार के जानवर यहाँ पर इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क के अंदर पाए जाते हैं। क्लियर हो गई बात, छोटा सा आर्टिकल था, इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला न्यूज आर्टिकल बात करता है आईएनएस अर्नाला के बारे में, अर्नाला के बारे में। तो अर्नाला क्या है, ये हमारे नेवी का पहला एंटी सबमरीन वॉरफेयर है, यानी कि दुश्मन की जो पनडुब्बी होती है ना, सबमरीन होती है, उसको लड़ने के लिए, उससे लड़ने के लिए, उसको उड़ाने के लिए यहाँ पे हमारे पास में इंडियन नेवल शिप अर्नाला आ चुका है। तो इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो अर्नाला शिप बनाया गया, ये हमारे नेवी को दिया गया। रिसेंटली आप देखोगे इस प्रकार से यहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया है, पूरी सेलिब्रेशन चल रहा है, तो इस वजह से ये न्यूज़ में आया है।
तो रिसेंटली इंडियन नेवी को यहाँ पर ये अर्नाला शिप दे दिया गया। ये तो आपने यहाँ पर खबर पढ़ ली है, लेकिन यहाँ से सवाल नहीं पूछा जाएगा, सवाल यहाँ पर इसके बैकग्राउंड से पूछा जाएगा, स्टैटिक डेटा से पूछा जाएगा। अच्छा, आज मैं आर्टिकल लगाना भूल गया हूँ यार, ठीक है, कल से मैं सोर्सेस लगा दिया करूँगा, जैसे मैंने कल लगाए थे ना, आज मैं सोर्सेज को लगाना भूल गया हूँ क्योंकि आज वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था रिकॉर्ड करते करते। अब ऑब्वियसली तो यही देखो, ये फ़ायदा है मॉर्निंग में वीडियो देने का कि कुछ भी हो जाए आपको मॉर्निंग में वीडियो मिल जाएगा, नहीं तो फिर अगर शाम में आठ बजे हो रहा था ना तो कल मुझे पूरा दिन नहीं मिल पाया, तो इस वजह से मैं वो शाम में वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया। तो इस वजह से यहाँ पर कभी कभी शाम में प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो कोई बात नहीं, अभी मॉर्निंग में चल रहा है, मॉर्निंग में पाँच बजे आपको वीडियो मिल रहा है, पाँच बजे आप रेडी हो, है ना, रोज़ाना यहाँ पर आप रेडी रहते हो। और कल भी काफ़ी सारे लोग यहाँ पे लाइव थे, लगभग तीन सौ के आसपास लोग लाइव देख रहे थे पाँच बजे, तो अपने आप में मेरे लिए भी काफ़ी बड़ी बात है। और जो लोग रेगुलर देख रहे थे और लगातार तीन सौ लोग यहाँ पे बने हुए थे वीडियो के अंदर में, उनको भी सैल्यूट है यार, सुबह सुबह उठकर लगे हुए हैं अपने गोल की तरफ। तो अर्नाला शिप की बात करें तो अर्नाला शिप को यहाँ पर बनाया गया है A S W S W C के अंदर में। अब ये क्या है, ये बेसिकली यहाँ पर है anti submarine warfare shallow water craft, ठीक है। तो यानी कि जो सबमरीन्स होती हैं, जो पनडुब्बियाँ होती हैं, उनसे लड़ने के लिए यहाँ पर ये काफ़ी हद तक मददगार साबित होता है। पनडुब्बियाँ क्या होती हैं, जो पानी के अंदर चलती हैं, है ना। ये जहाज़ क्या करेगा, उन्हीं पनडुब्बियों को टक्कर देने का काम करेगा, ठीक है। तो अर्नाला शिप क्या है समझ में आ गया, A S W S W C project के अंदर में यहाँ पर इसको बनाया गया है। और ये जो अर्नाला क्लास के जितने भी जहाज़ है ना, ये एक प्रकार के जहाज़ को रिप्लेस करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग अभय क्लास के जहाज़ को यूज़ किया करते थे। तो अर्नाला क्लास कौन से वाले जहाज़ को रिप्लेस करेगा, अभय क्लास के जहाज़ को रिप्लेस करेगा। आपको नाम ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में ये प्रोजेक्ट क्या है, इस प्रोजेक्ट के अंदर में ही इस अर्नाला शिप को बनाया गया। तो इस प्रोजेक्ट का मतलब क्या है उसको समझते हैं। ये anti submarine warfare shallow water craft है, मैंने आपको बताया पानी के अंदर चलने वाला यहाँ पर ये जहाज़ जो कि बेसिकली पनडुब्बियों को मात देगा, दुश्मन की पनडुब्बी को उड़ाने का यहाँ पर ये काम कर सकता है। इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर में कई सारे शिप्स को यहाँ पर बनाया जा रहा है, ठीक है। और ये जो अर्नाला को बनाया गया है इसके अंदर जो ये शिप है ये अपने आप में आप कह सकते हो कि काफ़ी बड़े साइज़ का है, 900 टन का यहाँ पर इसका वेट है, 25 नॉट की यहाँ पर स्पीड है, तो ये अपने आप में इसकी खासियत है। और उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि जो ये शिप को तैयार किया गया है इसमें इंडिजीनियस कंटेंट का इस्तेमाल किया गया है, जो आने वाले समय पर हम काफ़ी सारे जहाज़ का इस्तेमाल करने वाले हैं वो भी सब यहाँ पर जो बनाए जाएंगे वो भी सब इंडिजीनियस कंटेंट से ही बनाए जाएंगे। इंडिजीनियस कंटेंट का मतलब है इसमें अस्सी परसेंट जो सामान है वो हम लोग खुद का इंडिया का ही इस्तेमाल करने वाले हैं। नहीं तो होता क्या है कि हम लोग ज़्यादातर डिफेंस आइटम्स के ऊपर अलग अलग देशों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, तो वैसा यहाँ पर नहीं रहने वाला है। हम ज़्यादातर सामान को खुद अपने देश के अंदर ही बनाकर इसको तैयार करने वाले हैं। तो काफ़ी सारा सामान इंडिया का यहाँ पर यूज़ किया जाएगा इन वॉरफेयर्स के अंदर में, जो कि आने वाले समय पर तैयार होंगे। और जो ये तैयार हुआ है इसके अंदर भी हमारे ही कंट्री का काफ़ी सारा सामान यूज़ किया गया है। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर आते हैं। इस वाले आर्टिकल को भी आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री डिफेंस से रिलेट कर पाओगे। यहाँ पे बात की जा रही है कि हमारी नेवी को, अभी हमने बात करी है पहले वाले आर्टिकल में सबमरीन से लड़ने के लिए हमारे पास में जहाज़ आ गया। साथ ही साथ में रिसेंटली यहाँ पर एक आर्टिकल ये न्यूज़ में था, ये आर्टिकल आज की न्यूज़पेपर में रिपीटेड है, ये दोबारा से आया है। तो यहाँ पे क्या बात करी गई है कि नेवी के पास में हमारे पा, हमारी नेवी के पास में पांचवा स्कॉर्पियन क्लास का सबमरीन आ चुका है, है ना। पांचवा जो स्कॉर्पियन क्लास का सबमरीन है, जो पनडुब्बी है, ये हमारी नेवी को मिल चुकी है, जो कि जनवरी से यहाँ पर यूज़ करना स्टार्ट कर दी जाएगी। ठीक है, तो सबमरीन इस प्रकार से आप देखोगे पानी के अंदर चलने वाली यहाँ पर ये पनडुब्बी होती है। अब जो ये पांचवी स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन मिली है उसका नाम क्या है? उसका नाम है आईएनएस वागिर। इसके बारे में मैंने आपको बताया भी था, याद होगा, लेकिन आपके पास में अभी मैं कुछ अच्छा कंटेंट देने वाला हूँ तो उसको आप याद रख सकोगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो ये सबमरीन्स को तैयार किया गया, पांचवी सबमरीन है, ये कौन से प्रोजेक्ट के अंदर बनाई गई है? प्रोजेक्ट 75 के अंदर में। और ये सबमरीन कौन सी क्लास की सबमरीन है आपको पता होगा, अलग अलग ग्रुप्स होते हैं। तो ये बेसिकली ग्रुप जो है वो है कलवरी क्लास। कलवरी क्लास की यहाँ पर इस सबमरीन देखने को मिलती है, जिसको अभी हमने रिसेंटली तैयार कर लिया है, जिसका नाम है आईएनएस वागिर। ठीक है, तो प्रोजेक्ट 75 के अंदर तैयार की गई। प्रोजेक्ट 75 क्या है, आओ उसको समझते हैं। जून 1999 की बात है, जो कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी है, इन्होंने यहाँ पर इसी प्लान को अप्रूवल दिया था कि हाँ, कि जो इंडिया की नेवी है ना, इस नेवी के अंदर हम लोग ढेर सारी सबमरीन्स को लेकर आएंगे और 2030 तक हम काफ़ी सारी सबमरीन्स को लेकर आने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास में उस समय पनडुब्बियाँ कम थी, तो हम लोग काफ़ी सारी पनडुब्बियों को लाने के बारे में चर्चा कर रहे थे। तो इस वजह से इस प्रोजेक्ट 75 को जून 1999 में एक अप्रूवल मिल चुका था। अब होता यह है कि बाद में चलते चलते हम इस प्रोजेक्ट को दो भाग में तोड़ देते हैं। एक तो हो जाता है प्रोजेक्ट 75 और दूसरा हो जाता है प्रोजेक्ट 75 आई। तो दो हिस्सों में यहाँ पर इसको तोड़ दिया गया। तो पहला वाला जो फेज था प्रोजेक्ट 75 वाला, उसको यहाँ पे साल 2005 में साइन किया गया और इसमें हमने फ्रांस के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था लगभग 3.75 बिलियन यूएस डॉलर्स का। उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत हमने क्या करना था, लगभग छः कलवरी क्लास के सबमरीन्स को बनाना था, स्कॉर्पियन क्लास के सबमरीन्स को। ठीक है, और इस प्रोजेक्ट के तहत जो पहली सबमरीन है वो ऑलरेडी हमारे पास में दिसंबर 2007 में आ चुकी थी। फिर बाकी जो पांच सबमरीन्स है वो यहाँ पर धीरे धीरे तैयार हुई, काफ़ी सारी सबमरीन्स हमारे पास में आ चुकी हैं। अप्रैल 2022 में भी काफ़ी सबमरीन्स आई हैं। ठीक है, इसमें जो बचती है वो है आईएनएस वगशीर। आईएनएस वगशीर जो है इसको यहाँ पे बेसिकली लॉन्च किया गया था और लॉन्च करने के बाद में अभी ये तैयार होगी, बेसिकली हमारे अच्छे से काम जो है करना स्टार्ट करेगी 2023 तक, ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो मैंने आपको बताया कि जो हमने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था ना, क्योंकि अभी जो हम लोग बात करें आईएनएस वगीर की, जो अभी रिसेंटली यहाँ पे न्यूज़ में है, तो ये प्रोजेक्ट 75 के अंदर ही बनाया गया है। प्रोजेक्ट 75 के अंदर टोटल छः सबमरीन्स को बनाया गया है। वो छः सबमरीन्स कौन कौन सी हैं ध्यान में रखना, इन छः सबमरीन्स के नाम आपको रटे हुए होने चाहिए आपकी जुबान पर। छः सबमरीन्स कौन कौन सी है, एक है इंडियन ये ये नेशनल शिप कलवरी है। आईएनएस कलवरी के बाद में आईएनएस खंदेरी दूसरी हो गई, आईएनएस करंज तीसरी हो गई, आईएनएस वेला चौथी हो गई, आईएनएस वक्शीर पांचवी हो गई। छठी कौन सी है? छठी जिसको अभी हमने यहाँ पर रिसेंटली इंडक्ट कर लिया है अपनी नेवी के अंदर में, जिसका नाम है आईएनएस वागिर। ठीक है, तो यहाँ पर ये टोटल आपको छः सबमरीन्स देखने को मिलेंगी जिसको हमने प्रोजेक्ट 75 के तहत जो है तैयार किया है। ये कलवरी क्लास के सबमरीन्स हैं और यहाँ पर ये डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है, डीजल से चलने वाली ये सबमरीन्स हैं और इन सबमरीन को हम लोग हंटर किलर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, सबमरीन्स यानी पनडुब्बियाँ दो प्रकार की होती हैं, एक होती है डीजल पावर सबमरीन और एक होती है न्यूक्लियर पावर सबमरीन। दोनों में एक छोटा सा डिफरेंस है, उसको हमेशा याद रखोगे। मैं आपको बता रहा हूँ कि डीजल पावर सबमरीन जो होती है ना, इन सबमरीन को समुद्र में से जल्दी जल्दी बाहर आना पड़ता है, सप्ताह में एक दो बार बाहर आना पड़ता है, ऊपर आना पड़ता है, डीजल जलाकर एनर्जी जनरेट करके वापस से यहाँ पर चार्ज होने के बाद में अंदर जाना पड़ता है। ठीक है, लेकिन आप देखोगे जो न्यूक्लियर पावर सबमरीन होती हैं उसमें ऐसा नहीं है। न्यूक्लियर पावर सबमरीन में आप यहाँ पर न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए आप देखोगे कि ये जो सबमरीन्स होती हैं ना, इन सबमरीन को पानी के अंदर अंदर लंबे समय तक रखा जा सकता है। अब ऑब्वियस ही बात है, आपसे पूछा जाए दोनों सबमरीन्स में से कौन सी सबसे ज़्यादा बेहतर है, तो आप यही कहोगे पानी के अंदर में जो लंबे समय तक रुकी हुई है, पानी में जो महीनों तक टिकी हुई है, वो ज़्यादातर बेहतर सबमरीन देखने को मिलेगी, है ना। तो यहाँ पे डीजल पावर सबमरीन और न्यूक्लियर पावर सबमरीन में यही डिफरेंस है कि डीजल पावर सबमरीन को बार बार ऊपर आना पड़ता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर यह है कि ये सस्ती होती है, इसको आराम से मेंटेन कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, बट ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाता है, एक्सपेंसिव इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है, मेंटेनेंस चाहिए होता है। लेकिन यहाँ पर यह है कि ये फ़ायदेमंद है, लंबे समय तक पानी के अंदर रह सकती है। भारत के पास में न्यूक्लियर पावर सबमरीन जो है वो केवल और केवल एक ही सबमरीन है। फटाफट उस सबमरीन का नाम क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बता दो, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो कलवरी क्लास की सबमरीन्स के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि किस प्रकार से यहाँ पर ये काम करने वाली हैं और कौन कौन सी छः सबमरीन्स हैं, उन छः सबमरीन्स के नाम जो हैं वो ज़रूर से अपने पास में ध्यान रखना। इंडिया की सबमरीन्स के बारे में बात करें तो हमारे पास में कई सारी क्लास की अलग अलग सबमरीन्स है जिसको हमने अलग अलग देशों की मदद से बनाया है। जैसे कलवरी क्लास के सबमरीन्स में हम लोगों ने फ्रांस का सपोर्ट लिया, शिशुमार क्लास की सबमरीन में जर्मनी का सपोर्ट लिया, सिंधु कोश क्लास की सबमरीन में यानी कि जो किलो क्लास वाली जो सबमरीन है बेसिकली उसमें हमने रशिया का सपोर्ट लिया। तो इस प्रकार से यहाँ पे कई सारी सबमरीन्स में हमने सपोर्ट, जैसे ये कलवरी क्लास वाली स्कॉर्पियन सबमरीन्स है, शिशुमार वाली टाइप 209 है, सिंधु कोश वाली किलो सबमरीन्स हैं। तो अलग अलग देशों के सपोर्ट से हमने कई सारी सबमरीन्स को अभी के समय पर डेवलप भी कर रखा है। ठीक है, तो ये बात क्लियर हो गई। आज आर्टिकल थोड़े छोटे छोटे हैं लेकिन कोई बात नहीं, फटाफट हम लोग कवर कर रहे हैं। एक और आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, अब इसमें कुछ ज़्यादा बड़ी इंफॉर्मेशन नहीं है लेकिन क्या है हम लोग समझेंगे। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में चर्चा की जा रही है। देखो world heritage site recently news में भी थे, तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में अगर हम लोग बात करें जो मोधेरा टेम्पल है, मोधेरा टेम्पल वडनगर, तो अभी इनको यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया है। वडनगर के साथ साथ त्रिपुरा के अंदर में जो उनाकोटी रॉक कट स्कल्पचर्स हैं उनको भी यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है, जिसका थंबनेल आप लोगों ने देखा था। तो न्यूज़ में यहाँ पर क्या है, गुजरात का वडनगर टाउन, उसके बाद में सन टेम्पल जो मोधेरा के अंदर में है, देन उसके बाद में rock cut sculpture of Unakoti in Tripura. तो इन दो इन ये बेसिकली तीन चीज़ें हैं। तीन चीज़ों को recently UNESCO world heritage site की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है। अब टेंटेटिव लिस्ट के अंदर ऐड करने का मतलब क्या है? टेंटेटिव लिस्ट के अंदर ऐड करने का मतलब है कि इसको नॉमिनेट कर दिया गया है, ये नॉमिनेशन के लिए तैयार है और आगे यहाँ पर इसको जल्दी वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी डिक्लेयर किया जाएगा। ठीक है, तो इसी के साथ में जो हमारी टेंटेटिव लिस्ट है ये किसके अंडर में आती है? यूनेस्को के अंडर में आती है। यूनेस्को क्या है? यह है United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. ये बेसिकली यूनाइटेड नेशन की ही एक एजेंसी है जिसका काम है दुनिया भर में जो इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट्स हैं उनकी यहाँ पर प्रोटेक्शन करने का ये काम करता है। आज के समय में ये अलग अलग लिस्ट को तैयार करता है और उसमें आप देखोगे इसकी एक टेंटेटिव लिस्ट भी है जिसमें रिसेंटली यहाँ पर तीन हमारे जो मॉन्यूमेंट्स हैं उनको यहाँ पे बेसिकली टेंटेटिव लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है। तो भारत के अंदर आप देखोगे भारत के टोटल 52 साइट्स ऐसी हो चुकी हैं जो कि यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर आज के समय पर अवेलेबल हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई, यानी कि इनको नॉमिनेट किया जाएगा आगे वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए। ठीक है, बाकी यहाँ पर यूनेस्को का जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है बेसिकली इसका जो हेडक्वार्टर है ना वो कहाँ पर है? वो आपको पेरिस फ्रांस में देखने को मिल जाता है। तो यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? फ्रांस के अंदर पेरिस में। बात क्लियर हो गई। इस पर्टिकुलर आप देखोगे बॉडी को यूनेस्को को बनाया गया था 1945 के अंदर में, और ध्यान रखना इसका जो मेजर काम है, इसका मेजर काम है education, science, social, human science, culture, communication, information को लेकर काम करना। धीरे धीरे इसका रोल हमने बढ़ा दिया। बढ़ा इसलिए दिया क्योंकि जो हमारे पास में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है ना, इस प्रकार से टोटल सत्रह गोल हैं हमारे, इन गोल्स का यहाँ पर हिस्सा भी बना दिया यूनेस्को का। तो यूनेस्को अलग अलग तरीके से आज के समय में काम कर रहा है। उसके बाद में यूनेस्को की एक्टिविटीज़ को पिछले कुछ समय में एक्सपैंड कर दिया गया है। इसका काम बढ़ाकर ये बोल दिया गया कि जो भी यहाँ पर कल्चरल हेरिटेजेस, जो इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट्स वगैरह हैं, उनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग देना, उनकी सुरक्षा करना, उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने का काम भी यहाँ पर यूनेस्को को सौंपा गया। तो इस वजह से यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी मेंटेन करके चलता है। यहाँ पे आप देखोगे दुनिया भर की इंपॉर्टेंट साइट्स आ जाती हैं जिसको यहाँ पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा देता है। इंडिया की भी कई सारी साइट्स हैं। वैसे आप देखोगे जब हम लोग बात करते हैं साइट्स की तो तीन प्रकार की साइट्स होती हैं। एक होती है कल्चरल हेरिटेज साइट्स, एक होती है नेचुरल हेरिटेज साइट्स और एक होती है mixed heritage sites. Cultural heritage sites कौन सी होती हैं? कोई बिल्डिंग है, कोई ऐतिहासिक बिल्डिंग है, बहुत पुरानी बिल्डिंग है, कोई टाउन हो गया है ना, कोई आर्कियोलॉजिकल साइट हो गई, कोई मॉन्यूमेंट स्कल्पचर या पेंटिंग हो गई पुराने ज़माने की, तो वो हमारी कल्चरल हेरिटेज साइट्स होती है, तो उनको इस वाली लिस्ट में डाल दिया जाता है। इस प्रकार से नेचुरल हेरिटेज साइट्स होती हैं। इसके अंदर आप देखोगे कुछ इंपॉर्टेंट नेचुरल एरियाज होते हैं, ठीक है, नेचर से संबंधित होते हैं। उसके बाद मिक्स्ड हेरिटेज साइट्स होती हैं। मिक्स्ड हेरिटेज साइट में यहाँ पर नेचुरल और कल्चरल दोनों ही इंपॉर्टेंस वहाँ पर देखने को मिलता है। तो भारत के अंदर अभी टोटल 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, 32 कल्चरल प्रॉपर्टीज़ हैं और 7 नेचुरल प्रॉपर्टीज़ हैं और एक मिक्स साइट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस प्रकार से इन साइट्स का कैटेगराइजेशन किया जाता है। ठीक है, कौन करता है ये सब काम? यूनेस्को करता है। तो मैंने आपको यूनेस्को के बारे में बता दिया, प्लस न्यूज़ क्या है आपने यहाँ पर ये समझ लिया। न्यूज़ के अंदर मैंने आपको बताया सन टेम्पल मोधेरा का, उसके बाद गुजरात का वडनगर टाउन और साथ ही साथ में त्रिपुरा का उनाकोटी।
के रॉक कट स्कल्पचर्स, इन तीन चीज़ों को टेंटेटिव लिस्ट के अंदर डाला गया है। अब इन तीन चीज़ों को धीरे धीरे एक्सपैंड करके पढ़ेंगे। सबसे पहले मोधेरा के सन टेम्पल के बारे में पढ़ेंगे। जो मोधेरा है ना, ये सन टेम्पल के लिए जाना जाता है। ये जो टेम्पल है ये कहाँ पर सिचुएटेड है? ये पुष्पवती रिवर के किनारे सिचुएटेड है, आपको ध्यान में रखना है। ये सन टेम्पल जो मोधेरा के अंदर में कहाँ पर स्थित है? जो पुष्पवती रिवर है ना, पुष्पावती रिवर, ये उसी के किनारे स्थित है। उसके बाद में सन टेम्पल की जब बात करते हैं तो कई सारे सन टेम्पल्स आपको देखने को मिलते हैं। ये तो मोधेरा का हो गया। उसके अलावा यहाँ पर आपको कश्मीर में मार्तंड सन टेम्पल भी देखने को मिलेगा। देन ओडिशा में यहाँ पर आपको कोणार्क में सन टेम्पल देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से कई सारे सन टेम्पल्स और भी हैं। तो आपसे पूछा जाए क्या ये केवल एकलौता सन टेम्पल है, तो ऐसा नहीं है। इसके अलावा भी यहाँ पर आपको कश्मीर और उड़ीसा में सन टेम्पल देखने को मिलता है। लेकिन जो ये मोधेरा वाला सन टेम्पल है, इसको बनाया गया था वन ज़ीरो टू सिक्स से लेकर टू सेवन सी के अंडर में। लगभग जो चालुक्य डायनेस्टी थी ना, इस शासन के अंदर ही यहाँ पर इस पर्टिकुलर टेम्पल को यहाँ पे बनाया गया था। इस टेम्पल का जो डिस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेगा, ये कौन से स्टाइल में बनाया गया है? ये मारू गुर्जरा आर्किटेक्चरल स्टाइल के अंदर बनाया गया है, जैसा आप लोग यहाँ पर इस प्रकार का ये स्टाइल देख सकते हो। ठीक है, अब होता यहाँ पर यह है कि ये जो स्टाइल है अपने आप में काफ़ी ज़्यादा पुराना है। बेसिकली चालुक्य डायनेस्टी के अंदर, जिसको हम सोलंकी डायनेस्टी बोलते हैं, इसके अंदर में यहाँ पर ये स्टाइल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर था। इसमें क्या होता है, एक गर्भगृह होता है, यानी कि मेन अंदर का जहाँ पर मेन भगवान बैठे होते हैं ना, तो एक अंदर गर्भगृह बना हुआ होता है। उसके अलावा यहाँ पे कुंड भी होता है। आपने यहाँ पर देखा एक पवित्र सा पूल आपको ये देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग कुंड के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार के आर्किटेक्चरल स्टाइल के अंदर ये कुंड वगैरह भी हुआ करता था, जिसको हम रामकुंड के नाम से जानते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर इन टेम्पल्स को बनाया जाता था येलो सैंडस्टोन से, जो पीले कलर का सैंडस्टोन है उससे यहाँ पर इन टेम्पल्स को तैयार किया जाता था। तो उसी प्रकार से यहाँ पर यानी कि आपसे पूछा जाए कि ये जो सन टेम्पल है कौन सा आर्किटेक्चरल स्टाइल में तैयार किया गया है, तो मारू गुर्जरा आर्किटेक्चरल स्टाइल में इस सन टेम्पल को तैयार किया गया है। बात क्लियर हो गई। देन आती है बात यहाँ पर वादनगर की। वादनगर बेसिकली यहाँ पर क्या है, एक हिस्टोरिक टाउन है। एक पूरा टाउन आपको ये देखने को मिलेगा। लगभग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पुराने ज़माने का यहाँ पर ये टाउन आपको देखने को मिल जाता है। इस टाउन, ये आपसे पूछा जाए ये टाउन कहाँ पर है, तो गुजरात के अंदर में ध्यान रखना, ठीक है ना। ये वादनगर का ही यहाँ पर ये पिक्चर है। मुझे लग रहा है इसकी इन्फॉर्मेशन एक स्लाइड और थी, वो स्लाइड गायब हो चुकी है। चलो कोई बात नहीं, मुझे लग रहा है स्लाइड डिलीट हो चुकी है, वो स्लाइड में डाल दूंगा, डोंट वरी, पीडीएफ के अंदर डाल दूंगा, तो उसको चेक कर लेना। बाकी तीसरी है उनाकोटी। उनाकोटी की बात करें तो उनाकोटी भी कहाँ पर स्थित है, त्रिपुरा के अंदर में, ठीक है। उनाकोटी कहाँ पर है, त्रिपुरा में। बाकी जो अभी पहले हमने सन टेम्पल और उसके बारे में बात करी है वडनगर के बारे में, वो आपको गुजरात में देखने को मिलेगा। तो उनाकोटी यहाँ पर कहाँ पर स्थित है, northern eastern region of Tripura. यहाँ पे आप देखोगे तो इस प्रकार से कुछ जो चट्टान है ना, उसके ऊपर इस प्रकार से स्कल्पचर्स बने हुए हैं, ठीक है। और वो जो स्कल्पचर्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट जगहें, काफ़ी सारी पवित्र जगहें, वो सारी जगहें ना किस चीज़ से लिंक होती हुई नजर आती हैं, शिव जी से, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि शैवा वर्शिप से यहाँ पर ये सारी चीज़ें एसोसिएटेड देखने को मिलेंगी। कुछ मास्टरपीस हैं, ह्यूमन का क्रिएटिवनेस है, बहुत बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर इस प्रकार से क्रिएट करी गई हैं। ये तो एक हिस्सा दिख रहा है, इसके अलावा इसके आसपास इस प्रकार से और भी कई सारे स्कल्पचर्स को बनाया गया है।
यानी कि जो चट्टान है इसको काट के इस प्रकार से मूर्तियाँ बनाई गई हैं। ठीक है, तो ये भी यहाँ पर अभी यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर में ऐड कर दी गई हैं। क्लियर हो गई बात? चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ अगला आर्टिकल बात करता है किस चीज़ के बारे में, इनोवेशन इन एग्रीकल्चर के बारे में। देखो जो कृषि क्षेत्र है ये हमारा एक बहुत बड़ा क्षेत्र है, तो इस एग्रीकल्चर के अंदर में जो इनोवेशंस हैं, नए नए आविष्कार हैं, वो हमारे लिए कितने ज़्यादा मददगार साबित हो सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है। तो डिस्कस करेंगे न्यूज़ में क्यों है। न्यूज़ में इसलिए क्योंकि हमारी सरकार ने रिसेंटली कई सारे इनिशिएटिव्स उठाए हैं ताकि हम अपने एग्रीकल्चर के अंदर इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यानी टेक्नोलॉजी का और इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकें। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो इंटरनेट आपको दिख रहा है या टेक्नोलॉजी जो आपको दिख रही है ना, इसका अगर हम एग्रीकल्चर में इस्तेमाल करते हैं तो इससे एग्रीकल्चर को और ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा। कैसे मिलेगा, अब हम लोग यहाँ पर इस चीज़ को समझेंगे। तो यानी हमारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजी का रोल जो है एग्रीकल्चर में क्या है। सबसे पहले ये मददगार साबित होता है कि हमारे फार्म डेटा को एनालाइज कर सकता है, यानी कि जो भी हमारा फार्म प्रोड्यूस है, यानी कि आप कह सकते हो खेत के अंदर जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है ना, यहाँ पर क्या होता है जब ये प्रोड्यूस होता है ना तो यहाँ पे बहुत सारा जो डेटा पॉइंट है वो भी तैयार होता है डेली के बेसिस पर। तो उस डेटा पॉइंट के मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने फार्म को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। वहाँ का टेम्परेचर का एनालिसिस और कई सारी चीज़ों का यहाँ पर एनालिसिस यहाँ पे किया जा सकता है। टेम्परेचर, वहाँ की वेदर कंडीशन है ना, उसके बाद में वाटर का यूजेज कितना करना है, सॉइल की कंडीशन क्या है, तो ये सारा डेटा हम लोग वहाँ से निकाल सकते हैं और उस डेटा के हिसाब से कदम उठा सकते हैं। इससे हम अपने एग्रीकल्चर को अगर कोई कमियाँ हैं तो उसको पूर्ति करके उसको और ज़्यादा बढ़ावा दे सकते हैं। दूसरा यहाँ पर है प्रिसीजन एग्रीकल्चर, यानी कि जो एग्रीकल्चर है अगर हम इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं तो इससे हम क्या कर पाएंगे, इससे हम लोग अपने जो प्लांट से जो पेड़ पौधे लगा रहे हैं उसमें कोई बीमारियां हैं तो उसको पकड़ पाएंगे, कीड़े कीड़े मकोड़े हैं उनको पकड़ पाएंगे। और प्लांट्स के अंदर में जो न्यूट्रिशन है, बेसिकली आप देखोगे ना न्यूट्रिशन अच्छा अगर नहीं है तो उस चीज़ की हम जांच कर पाएंगे। तो अगर ये सारी चीज़ें हमें पता चलेंगी तो हम अच्छे से कदम उठाकर उन चीज़ों को सही कर सकते हैं। और एक और बात है, ये टेक्नोलॉजी हमें बताएगी कि भैया कितना ज़्यादा आपको जो कीटनाशक होता है उसका इस्तेमाल करना है। होता ही है कभी कभी पेस्टिसाइड का हम ज़्यादा इस्तेमाल कर देते हैं, तो कीटनाशक का ज़्यादा इस्तेमाल करने से वो काफ़ी ज़्यादा जहरीला हो जाता है और वो जो प्लांट्स है वो डैमेज होने लगते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर उस चीज़ को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं, मतलब एग्रीकल्चर के अंदर सटीक तरीके से क्या क्या चीज़ें की जा सकती हैं जिससे एग्रीकल्चर को और ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाया जा सकता है, तो उसके लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर उसके बाद में लेबर चैलेंज को टैकल किया जा सकता है, क्योंकि देखो जो बहुत कम लोग हैं ना, ये हमारे फार्मिंग प्रोफेशन के अंदर में एंटर कर रहे हैं, तो ज़्यादातर जो फार्म्स है वो यही चैलेंज फेस कर रहे हैं कि वहाँ पे लोगों की कमी है, है ना, वर्कफोर्स का शॉर्टेज है। तो उसका सोल्यूशन यही है कि कोई बात नहीं, शॉर्टेज है तो कोई बात नहीं, हम रोबोट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। तो ये काम करने के साथ साथ आप देखोगे चैटबोट्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। चैटबोट क्या है कि आपको प्रॉपरली सारा का सारा जो इंटरनेट है वो मिला हुआ है, वहाँ पर अपने चैटबोट्स के अंदर आप अपने जो अलग अलग प्रकार के क्वेश्चन है वो डाल सकते हो और वो आपको उसके आंसर देगा।
आपकी जो प्रॉब्लम्स है उनका सोल्यूशन निकल कर आएगा। तो ऐसा काम किया जा सकता है, ठीक है। तो ये बात क्लियर हुई। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या है, इस इंटरनेट को या फिर आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी को हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में इंक्रीज करने के लिए सरकार ने मेंशन किया है। अब बात ये करते हैं कि और क्या क्या इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं जो कि हमारे गवर्नमेंट ने उठाए हैं एग्रीकल्चर को सपोर्ट करने के लिए। तो उसमें पहला इनिशिएटिव आता है national mission on interdisciplinary cyber physical system. तो NMICPS के नाम से हम इसको जानते हैं, ठीक हो। ये जो पर्टिकुलर बॉडी है ना, इस वाले मतलब इनिशिएटिव को हमने लॉन्च किया था साल 2018 में, ministry of science and technology के थ्रू इसको लॉन्च किया गया था। लगभग यहाँ पर 3660 करोड़ रुपए यहाँ पर खर्चे गए थे पाँच साल के लिए, ताकि हम जो इनोवेशंस वगैरह हैं वो और ज़्यादा कर सकें अपनी टेक्नोलॉजी के अंदर में, ठीक है ना। तो ये बेसिकली कुछ पैसे लगा के और इस प्रकार से एक इनिशिएटिव को चलाया गया है। फिर ऐसे कई और इनिशिएटिव भी चलाए गए हैं। आप देखोगे डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव है, ये अलग से इनिशिएटिव मैं बता रहा हूँ, ये आपको मेंस में हेल्प करते हैं डायरेक्टली इनिशिएटिव जब लिखने के लिए आते हैं। तो डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव के अंदर आप देखोगे तो सरकार ने जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है इसको यहाँ पर सेटअप किया है। हमारा ऑब्जेक्टिव यह है कि इंटरनेट का यूज़ हम एग्रीकल्चर सेक्टर में थोड़ा ज़्यादा बढ़ा सकें, है ना। तो ये यहाँ पर फोकस है। एक हमारा फोकस ये है कि इस इंटरनेट का इस्तेमाल हम एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर बढ़ाएं, जैसे कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें लेकर आ सकते हैं। देन इंडिया जो है एक इनोवेशन हब बन सकता है इस पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर में, है ना। एग्रीकल्चर सेक्टर में इंटरनेट के इस्तेमाल करने में इंडिया एक हब बनकर निकल कर आ सकता है। उसके बाद में नेशनल ई गवर्नेंस प्लान यहाँ पर एक इनिशिएटिव लाया गया था सरकार के थ्रू एग्रीकल्चर के अंदर में, ठीक है। यहाँ पे बोला गया कि जो फंडिंग है वो स्टेट गवर्नमेंट को दी जाएगी ताकि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो डिजिटल एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट्स को लेकर काम कर सके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ जो है अपने एग्रीकल्चर सेक्टर में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा सके। तो ये इस पर्टिकुलर आर्टिकल में देखने को मिलेगा। ये बेसिकली कहीं ना एक एडिटोरियल था जो ये मैंने डिस्कस किया है, ठीक है। तो किस प्रकार से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एग्रीकल्चर में यूज़ किया जा सकता है उसके बारे में यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई थी। बाकी लास्ट में हमारे पास में एक और आर्टिकल आता है, वो है समर्थ स्कीम के बारे में। तो समर्थ स्कीम रिसेंटली न्यूज़ में थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Samarth scheme basically textile sector से रिलेट करती है, यानी कि जो हमारा कपड़ा उद्योग सेक्टर आपको देखने को मिलेगा ना, ठीक है, जहाँ पर पूरा का पूरा जो कपड़ा इंडस्ट्री है उसको लेकर बात करती है समर्थ स्कीम। तो अभी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए क्योंकि इस Samarth scheme of textile ministry के अंदर में लगभग 13,235 से ज़्यादा जो कारीगर है ना, इनको पिछले तीन सालों में ट्रेन किया गया है। इस वजह से यहाँ पर समर्थ स्कीम न्यूज़ में है। तो समर्थ का जो नाम है यह है scheme for capacity building in textile sector. जो टेक्सटाइल सेक्टर है ना, यहाँ पर लोगों की क्षमताओं को बढ़ावा देने के लिए समर्थ स्कीम को लेकर आया गया था। समर्थ स्कीम कहीं ना कहीं लोगों के अंदर जो स्किल्स हैं उसको और ज़्यादा बढ़ावा देने का काम करती है ताकि वो टेक्सटाइल सेक्टर में और ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकें।
ठीक है, तो ये आपको समझ में आया। ठीक है, तो यहाँ पे समर्थ स्कीम का काम क्या है, जो हैंडीक्राफ्ट्स हैं, जो हमारा कपड़े का पूरा का पूरा सेक्टर है, इसको और ज़्यादा प्रमोट करना। यहाँ पे हमारा काम है लोगों को स्किल्स प्रोवाइड करवाना। स्किल्स अगर हम लोगों को देंगे तो यहाँ पर उनको जॉब मिलेगी, जॉब्स को क्रिएट करना का काम यहाँ पर ये भी करता है, है ना। इससे यहाँ पर क्या होगा, स्किल्स को हम प्रमोट कर सकेंगे, अपग्रेडेशन को प्रमोट कर सकेंगे, हमारा जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो ग्रो हो सकेगा, इससे लोगों को भी जॉब मिल रही होगी, टेक्सटाइल सेक्टर भी ग्रो हो रहा होगा। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है, इसका मेजर ऑब्जेक्टिव इस प्रकार से है। अब ये तो आपने देख लिया, आपसे सवाल बनेगा समर्थ स्कीम बेसिकली कौन से पर्टिकुलर सेक्टर से लिंक करता है, तो ध्यान रखना टेक्सटाइल सेक्टर से लिंक करता है। अब हम लोग बात करते हैं कि आखिरकार जो टेक्सटाइल सेक्टर है इसका स्टेटस भारत में कहाँ पर स्टैंड करता है। देखो, जो भी टेक्सटाइल्स और गारमेंट इंडस्ट्री आपको देखने को मिलती है ना, ये बेसिकली एक लेबर इंटेंसिव सेक्टर है, यानी कि काफ़ी सारी जो लेबर है यहाँ पे काम करती है। लगभग इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में 45 मिलियन के आसपास जो लोग हैं वो आज के समय में काम कर रहे हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर एक बहुत बड़ा सेक्टर है जहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों को रोजगार मिला हुआ है भारत में। एग्रीकल्चर सेक्टर के बाद जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर है वो है यहाँ पर टेक्सटाइल सेक्टर, जहाँ पे सबसे ज़्यादा लो, ज़्यादा लोगों को रोजगार मिला हुआ है। टेक्सटाइल सेक्टर को हम लोगों ने डिवाइड कर रखा है, हम डिवाइड कर सकते हैं दो सेगमेंट्स में। टेक्सटाइल सेक्टर को दो सेगमेंट में कैसे डिवाइड कर रखा है, तो आप यहाँ पर देखोगे एक है अनऑर्गेनाइज सेक्टर और एक है ऑर्गेनाइज सेक्टर। अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो है ना, ये बेसिकली यहाँ पर काफ़ी छोटे लेवल पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे पुराने पुराने मेथड्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, पुरानी मशीन का इस्तेमाल किया जा रहा है, ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं किया जा रहा है। लेकिन ऑर्गेनाइज सेक्टर में मॉडर्न मशीन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, मॉडर्न टेक्निक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे दो भागों में बांटा जा सकता है इस टेक्सटाइल सेक्टर को। अब टेक्सटाइल सेक्टर के रिगार्डिंग भी हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स को लेकर आए तो वो स्कीम्स ध्यान में रख सकते हो। जब आप मेंस में आंसर लिखोगे तो उसके लिए इनिशिएटिव्स के तौर पर इसको याद रख सकते हो। जैसे यहाँ पर एक स्कीम है, scheme for integrated textile park. इस स्कीम को साल 2005 में लॉन्च किया गया था। इसका काम था जो भी हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है इसको आगे जाकर प्रमोट करने का। देन इसी प्रकार से पावर टेक्स इंडिया को लेकर आया गया, ये भी इसी प्रकार से स्कीम है जहाँ पे हमारा फोकस है कि जो हमारा हैंडलूम सेक्टर है इसको हम आगे ग्रो कर सकें। देन सिल्क समग्र स्कीम को लेकर आया गया, इसका भी फोकस वही है कि जो हमारे पास में सिल्क है ना, उसको, उसकी क्वालिटी को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके, उसकी प्रोडक्टिविटी को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके। आज के समय पर हम बहुत सारा जो सिल्क है वो अलग अलग देशों से परचेज़ करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, उस चीज़ को हम लोग कम कर दें, है ना। वो जो इम्पोर्ट के ऊपर डिपेंडेंस है वो यहाँ पर कम किया जा सके, अपने देश में ही हम इसको ग्रो कर सकें, ये बेसिकली इसका टारगेट है। फिर आती है बात नेशनल हैंडलूम डे की। तो नेशनल हैंडलूम डे हर साल 7 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है और इसमें हम लोग देखते हैं कि जो हाथ की बुनाई है उसका कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और हाथ की बुनाई करने वाले कई सारे लोग हैं जिनको रोज़गार मिला हुआ है, इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो उसके बारे में जागरूकता भी फैलाता है नेशनल हैंडलूम डे। तो ध्यान रखना, नेशनल हैंडलूम डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 7 अगस्त को, बेसिकली 7 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर इसी टेक्सटाइल सेक्टर से रिलेटेड एक और पर्टिकुलर स्कीम आती है जिसका नाम है नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन। अब इस मिशन का जो मकसद है वो है इंडिया को यहाँ पर एक ग्लोबल लीडर बनाना इस टेक्निकल टेक्सटाइल के मामले में, भारत को एक बहुत बड़ा लीडर बना करना टेक्निकल टेक्सटाइल के मामले में।
और यहाँ पे हमारा टारगेट है कि जो हमारा मार्केट है ना टेक्निकल टेक्सटाइल का, इसको हम लोग बढ़ा दें। जैसे 40 बिलियन से लेकर 50 बिलियन डॉलर तक मार्केट को पहुंचाने का टारगेट है हमारा, इसको हम 2024 तक इतना बड़ा मार्केट को पहुंचाने का एक टारगेट रखते हैं। ठीक है, तो आज का एनालिसिस थोड़ा छोटा था, कुछ छोटे छोटे आर्टिकल्स से, कुछ रिपीटेड आर्टिकल्स, क्योंकि आज के न्यूज़पेपर में कुछ ज़्यादा खास बातें हैं नहीं, जो भी बातें हैं वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी हैं। अब जो भी आप लोगों ने चीज़ें पढ़ी हैं, अब उन चीज़ों को पढ़ते हुए क्या करना है, अगर आपने अच्छे से सुना है ना तो इन क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है। पहला क्वेश्चन, जो आईयूसीएन स्टेटस है जाइंट टॉर्टोइज का, वो क्या कहला है, वो क्या है? जाइंट टॉर्टोइज का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। दूसरा क्वेश्चन बोलता है जो अर्नाला क्लास ऑफ शिप है ना, ये रिप्लेस कर देंगी एक दूसरे क्लास ऑफ शिप के, वो दूसरे क्लास का क्या नाम है ज़रा बताना। उसके बाद में अगला क्वेश्चन बात करता है जो कलवरी क्लास की सबमरीन्स हैं, अभी आपको पता होगा प्रोजेक्ट 75 के तहत हम लोगों ने एक सबमरीन को अपनी इंडियन नेवी को दिया है। तो जो कलवरी क्लास की सबमरीन्स है ना, इन सबमरीन में यहाँ पर कौन कौन सी इंपॉर्टेंट छः सबमरीन्स है जिसको यहाँ पर तैयार किया गया है, वो छः सबमरीन्स के बारे में आपको बताना है। सबसे पहले यहाँ पर देखो कि छः के छः सबमरीन्स के लिए जो स्पेस है वो छोड़ दिया गया है। फिर अगला आर्टिकल बात करता है कौन सी तीन चीज़ें ऐसी हैं, कौन कौन सी तीन चीज़ें हैं जिनको रिसेंटली यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, मतलब जो यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट है ना, उसके अंदर ऐड किया गया है। तो तीन चीज़ें कौन कौन सी आपको पता होगा, मैंने बताया, दो गुजरात की, एक त्रिपुरा की है, नाम जरा फटाफट लिख दो। अगला जो क्वेश्चन है वो बात करता है जो मोधेरा है ना, मोधेरा बेसिकली एक सन टेम्पल है जो कि कहाँ पर देखने को मिलेगा, मोधेरा जाना जाता है, मोधेरा से कह रहा हूँ सन टेम्पल है, मोधेरा जो है वो सन टेम्पल के लिए जाना जाता है, गुजरात के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा, लेकिन एक नदी के किनारे है, तो उस नदी का नाम क्या है, फटाफट उसका नाम बताना है। फिर अगला आर्टिकल बात करता है, अगला क्वेश्चन बात करता है कि जो नेशनल हैंडलूम डे है ना, इसको हम लोग हर साल ऑब्जर्व करते हैं, कौन सी तारीख को ये बताना है। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर तैयार कर लो और इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। इनके आंसर वैसे अगले पेज पर दिए गए हैं, लेकिन आपने क्या करना है, अगर अच्छे से सुना है तो खुद से यहाँ पर इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। बाकी कल भी इसी प्रकार से आपसे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस पूछे गए थे, उन क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको बता देता हूँ उनकी आंसर की क्या है। तो पहला सवाल कल आपसे पूछा गया था ऑर्गन डोनेशन के मामले में नंबर वन कंट्री कौन सी है, तो यहाँ पर स्पेन आता है। स्पेन के अंदर सबसे ज़्यादा रेट है ऑर्गन डोनेशन का, यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग जो है ऑर्गन्स का डोनेशन करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि जो नोटो है यानी कि national organ tissue transplantation organisation, ये बेसिकली एक नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इसको कौन सी मिनिस्ट्री में बनाया गया है, तो इसको ministry of health and family welfare के तहत सेटअप किया गया है। फिर अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि ऐसा कौन सा यहाँ पर पॉल्यूटेंट है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड के बाद में दूसरा सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है जो हमारे प्लेनेट को गर्म कर रहा है, तो वो है ब्लैक कार्बन। फिर तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था ब्रू और रियांग जो है ना, ये एक बेसिकली कम्युनिटी है जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर रहती हैं, ये ज़्यादातर कौन कौन से राज्यों में पाई जाती हैं, तो त्रिपुरा, मिजोरम और असम में पाई जाती हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मणिपुर के अंदर में एक लंबे समय से ट्रेडिशन चला रहा है, जो जंगल है उनको पूजा जाता है, उनकी पूजा की जाती है, है ना, सैक्रेड ग्रुप्स के तौर पर, तो वो क्या कहलाता है, वो बेसिकली वो ट्रेडिशन कहलाता है उमंगलाई।
देन उसके बाद में अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जो जोनल काउंसिल्स हैं इनको एस्टेब्लिश किया गया है एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के माध्यम से, तो वो जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है वो कौन सा एक्ट है, तो वो है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 1956। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जो ताल छप्पर सेंचुरी है ये एक जानवर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से जानी जाती है, उस जानवर का नाम बताना है, तो वो है द ब्लैक बक, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस यहाँ पर कल के हो गए, आई होप आपको ये भी क्लियर हो चुका होगा। तो आज का सेशन छोटा था, डोंट वरी, कभी छोटा हो जाएगा कभी बड़ा हो जाएगा। बट अच्छा एक चीज़ और, आज जो प्रीलिम्स क्रैकर के जो प्रीलिम्स रैपिड फायर बेसिकली जो है ना उसके क्वेश्चंस मैंने ऐड नहीं करे क्योंकि वीडियो बहुत लेट हो गया था, इसको मैं मॉर्निंग में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी यहाँ पर रिकॉर्ड करते करते बज चुके हैं साढ़े तीन। अब थोड़ा सा यहाँ पर मैं बैठूंगा, उसके बाद मैं अपना जो है एनालिसिस जो है अपना The Hindu का वो तैयार किया जाएगा, फिर उसके बाद उसको अपलोड करूँगा, ठीक है। तो प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन मैं नहीं लगा पाया था, कोई बात नहीं, अगले दिन लगा दी जाएंगे, परेशान ना हो, क्वेश्चन सारे रेडी रहते हैं, वो सब आपको नेक्स्ट डे पर मिलते रहेंगे, ठीक है। नाउ इसके साथ मैं करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।